तो अब हम लोग इस टॉपिक में कवर करेंगे refraction. तो इसके पहले के जो लेक्चर्स थे उसमें हमने आपको रिफ्लेक्शन तक कवर कराया, और रिफ्लेक्शन में क्या था कि जो भी लाइट एनर्जी है किसी सरफेस से टकराकर रिफ्लेक्ट होके वापस उसी मीडियम में वापस आता है, रिटर्न होता था। लेकिन जब लाइट रे ट्रांसमिट कर जाए one medium to other medium, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, refraction, है ना। तो ये refraction मैकेनिकल वेव में भी होता है और लाइट वेव में भी होता है। तो अभी तो हम लोग लाइट वेव की बात कर रहे हैं। तो जब refraction होता है तो एक तो कुछ बेसिक चीज है कि during refraction colour, frequency, phase remain unchanged while speed and wavelength change. तो जब refraction होता है तो कलर, फ्रीक्वेंसी और फेज नहीं बदलता है। चेंज क्या होता है? चेंज होता है वेवलेंथ में और स्पीड में। मैकेनिकल वेव हो चाहे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव हो, फ्रीक्वेंसी तो आपको बताया था ये कभी चेंज होता ही नहीं है। हाँ, स्पीड डिपेंड करेगा मीडियम पे। For different different medium speed different different हो गया, तो मीडियम बदल जाएगा तो स्पीड बदल गया, फ्रीक्वेंसी नहीं बदला तो वेवलेंथ को तो चेंज होना पड़ेगा ना। V equal to n lambda हम लोग लिखे हैं, फ्रीक्वेंसी इंटू वेवलेंथ का प्रोडक्ट क्या बताता है, स्पीड ऑफ वेव। जो भी वेव हो, मैकेनिकल हो, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक हो, तो फ्रीक्वेंसी नहीं बदला पर वेवलेंथ बदलता है, यानी स्पीड बदलता है, तो वेवलेंथ को बदलना पड़ेगा। अब एक पॉइंट और लिखा है स्टार्टिंग में कि कलर नहीं बदलता। कलर नहीं बदलता जबकि मैं कह रहा हूं वेवलेंथ बदलता है। तो इसका मतलब फिर तो हमारे दिमाग में एक ये चलता है कि कलर तो जैसे हम लोग व्हाइट लाइट की बात करें तो 4000 एंगस्ट्रॉम टू 7800 एंगस्ट्रॉम होता है कलर। जो हम लोग 7 कलर लेते हैं व्हाइट लाइट का, बिबग्योर है ना, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, जो भी हम 7 कलर्स लेंगे उसमें वेवलेंथ 4000 से 7800 एंगस्ट्रॉम होता है। तो हम उस हिसाब से सोचने लगे तो उसके अकॉर्डिंग तो जब वेवलेंथ बदल रहा है तो कलर बदलना चाहिए, क्योंकि अलग अलग कलर का वेवलेंथ अलग अलग होता है।
पर एक्चुअल में जो कलर ऑफ लाइट है वो वेवलेंथ पे डिपेंड नहीं करता है। हाँ, ये बात अलग है कि हमको याद है कि 4000 से लेकिन 7800 एंगस्ट्रॉम का जो वेवलेंथ है वो व्हाइट लाइट के लिए हुआ, जिसका कलर वायोलेट से लेके रेड तक चेंज होता है। तो डिफरेंट डिफरेंट कलर के लिए अलग, जैसे वायोलेट के लिए हो गया 4000, रेड के लिए हुआ 7800 एंगस्ट्रॉम, येलो कलर के लिए अप्रोक्स 5600 एंगस्ट्रॉम, तो अलग अलग होता है। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है जिस पे हम लोग कभी ध्यान नहीं देते हैं, ये जो वेवलेंथ है, ये व्हाइट लाइट के जो वेवलेंथ हैं, कलर्स के जो वेवलेंथ हैं, ये फ्री स्पेस और एयर के रिस्पेक्ट में है। यही कलर जब ग्लास से पास होगा, वाटर से पास होगा, तो उसका वेवलेंथ जो 4000 वाला है वो वेवलेंथ वाटर में जाएगा तो 4000 नहीं रहेगा, वो चेंज हो जाएगा। कलर वही रहेगा लेकिन वेवलेंथ चेंज हो जाएगा। तो इससे कंक्लूजन ये निकलता है कि colour of light depends only on frequency of light, it does not or it on wavelength. Colour of light depend करता है फ्रीक्वेंसी पर, ये वेवलेंथ पे डिपेंड नहीं करता है, ठीक है ना। Colour of light depends only on frequency of light, it does not depend on the wavelength. पर हमको ऐसा दिमाग में रहता है कि वेवलेंथ पे डिपेंड करता है, लेकिन अब आप जान लीजिए कि लाइट का जो कलर है वो फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करता है, ठीक है ना, वेवलेंथ पे नहीं। और wavelength 4000 to 7-8000 white light के लिए जो वेवलेंथ है वो एयर के रिस्पेक्ट में है। वही वेवलेंथ, वही व्हाइट लाइट जब किससे पास होगा, वाटर से, ग्लास से, तो इन अलग अलग मीडियम में वो रेंज अलग अलग होगा। ऐसा नहीं कि 4000 टू 7800 ही रहेगा, वो चेंज हो जाएगा, तो इस पे डिपेंड करेगा, ठीक है। तो it does not depends on the wavelength, एक पॉइंट ये हो गया, ठीक है। इसके अलावा एक और पॉइंट याद रखना है, कभी कभी आ जाता है और हमको ध्यान रखना है, जो ह्यूमन आई है is most sensitive for yellow colour किसके लिए is most sensitive for yellow colour. और येलो कलर का जो वेवलेंथ होता है वो अप्रोक्स कितना होता है, 5600 एंगस्ट्रॉम। तो हम लोगों का आई जो है इस कलर के लिए ज्यादा सेंसिटिव होता है। जैसे किसी को कलर ब्लाइंडनेस होता है तो रेड का होता है, किसी को ग्रीन का होता है, किसी को ब्लू का होता है, लेकिन येलो कलर का ब्लाइंडनेस किसी को नहीं होता है। आईज हमारी जो है मोस्ट सेंसिटिव होती है येलो कलर के लिए, ठीक है। तो अब हम लोग बात करते हैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या है, बेसिकली एक प्रॉपर्टी ऑफ मैटर है ऑप्टिकल सब्सटेंसेस का, जिससे लाइट पास हो सके उसको हम लोग ऑप्टिकल सब्सटेंसेस बोलेंगे। जैसे आयरन से लाइट पास कराओगे, आयरन से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेज तो पास हो सकता है, like x ray, gamma ray, वो भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक है, पर लाइट वेव का मतलब हो गया जिसके थ्रू हम लोग देख पाते हैं, जो हमारे देखने के काम आते हैं, विजिबल रेंज में जो आता है, है ना, उसको हम लाइट रे कहते हैं। है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, लेकिन उस रेंज का जो 4000 से 7800 एंगस्ट्रॉम कहां पर हो, एयर में। वाटर में कुछ और होगा, ग्लास में कुछ और होगा, पर एयर के लिए जो है वो उसके करस्पॉन्डिंग हम याद रखते हैं 4000 टू 7800 एंगस्ट्रॉम। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या है, property of matter of optical substance, है ना, कि उससे लाइट किस तरह से पास होता है उसको डिफाइन करने के लिए। तो इसमें सबसे पहले टर्म आता है absolute refractive index of medium, और इसको एन से भी लिखते हैं, कहीं कहीं म्यू से भी लिखते हैं, ऐसे भी लिखेंगे एन और म्यू भी लिख देते हैं। तो ये होता है speed of light in free space और एयर, ऑलमोस्ट सेम लेते हैं, upon speed of light in medium. तो इसको हम लोग कैलकुलेट करके पता तो कर ही सकते हैं कहाँ है, मतलब जो फ्री ये है वो कितना हुआ, c/v। तो ये एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है किसी भी मीडियम का, ठीक है ना। तो किसी भी मीडियम का हम एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इस तरह से निकालेंगे, ठीक। अब फिर आगे आते हैं, हमने बताया कि वेवलेंथ तो इसका चेंज होता है, फ्रीक्वेंसी कभी नहीं बदलता। तो स्पीड लिखना चाहो आप तो इसको न्यू लिख रहा हूं, न्यू मतलब फ्रीक्वेंसी, फ्री स्पेस में lambda, nu into lambda, nu cancel हो गया तो दूसरा फॉर्मूला और क्या बन गया, लैम्डा नॉट बाई लैम्डा, तो ये भी हो गया। तो इसमें लैम्डा नॉट क्या है, speed of light in free space, और लैम्डा Speed of light, sorry ये स्पीड की तो बात कर चुके हैं, तो ये क्या होगा, वेवलेंथ, है ना, wavelength of light in free space, और इसी तरह से lambda wavelength of light in the medium. तो एब्सोल्यूट का मतलब होता है फ्री स्पेस के रिस्पेक्ट में, ठीक है ना। अब हम लाज ऑफ refraction की बात करें तो लाज ऑफ refraction, इसका इससे कोई मतलब नहीं है कि सरफेस प्लेन है या कर्व्ड है। जैसे लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन को इससे थोड़ी मतलब था कि रिफ्लेक्शन plain surface से हो रहा है, स्फेरिकल सरफेस से हो रहा, पैराबोलिक सरफेस से हो रहा, कैसा भी रहेगा। उसी तरह से लाज ऑफ refraction जो है ये भी क्या है, इसको भी हम लोग, इससे कोई मतलब नहीं है कि कर्व्ड सरफेस से हो रहा है, स्फेरिकल से हो रहा, प्लेन से हो रहा, एक मीडियम से दूसरे मीडियम में ट्रांसमिट होगा वेव तो refraction लॉ फॉलो करेगा। तो लाज ऑफ refraction में जो फर्स्ट लॉ है, फर्स्ट लॉ क्या है, incident ray, refracted ray and normal at the point of incidence will be coplanar, है ना। मतलब एक ही प्लेन में लाई करते हैं। जैसे लाज ऑफ रिफ्लेक्शन में बताया था इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे, वो रिफ्लेक्ट कर रहा था, यहाँ रिफ्रैक्ट कर रहा है, ट्रांसमिट कर रहा है, तो ये सब क्या होते हैं, एक ही प्लेन में होते हैं, है ना। सेकेंड लॉ जो है इसको स्नेल्स लॉ भी कहते हैं, और ये स्नेल्स लॉ ये कहता है कि जब refraction होता है तो product of absolute refractive index of medium and sine of angle of incidence will remain constant। ये है, ठीक है ना। Product of absolute refractive index of medium and sine of angle of incidence. वैसे तो अपन साइन थीटा लिखते हैं ना ये, लेकिन जब अकेला साइन लिखना हो तो SIN ही लिखा जाता है, इसलिए SIN ही लिखा मैंने, है ना। तो ये एंगल ऑफ इंसिडेंस के साइन का प्रोडक्ट क्या रहेगा, कांस्टेंट। तो स्नेल्स लॉ को हम यहाँ पे कंटिन्यू कर रहे हैं। तो वो ही है कि म्यू कह लें या रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एन लिखा था, तो n sine theta equal to constant, ये हो गया। अब इसका क्या मीनिंग हुआ इसको देखें। जैसे ये कह रहा है कि ये मीडियम कुछ 1 है, ये 2 है, मान लो यहाँ कुछ भी लिखा आपने, एयर है, ग्लास है, कुछ भी होगा, तो जैसे लाइट यहाँ इंसिडेंट हुआ तो ये इंसिडेंट हो रहा है, तो ये मीडियम 1 है। अभी रिफ्रैक्ट हो कहीं और जाए वो अलग बात है, है ना, दूर जाए पास जाए कुछ तो होगा। तो यहाँ एंगल ऑफ इंसिडेंस और इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है, एब्सोल्यूट म्यू है, तो इनका प्रोडक्ट क्या रहेगा, म्यू बोलो या एन बोलो, इसका प्रोडक्ट क्या रहेगा, कांस्टेंट। तो ये n sine theta equal to constant. अब पता चला लाइट सक्सेसिव मीडियम से जाए, तो सक्सेसिव मीडियम से क्या है, यानी बहुत सारे मीडियम है। If light passes through successively through different medium, तो उस केस में क्या है कि जैसे मान लो ये बहुत सारे मीडियम है, ये 1 है, ये 2 है, ये 3 है, 4, ऐसे चलता जा रहा है। लाइट इंसिडेंट हुआ, यहाँ कुछ ऐसे हुआ, तो यहाँ नॉर्मल इधर कुछ भी इस तरह से होता है, ऐसे कुछ भी ऐसे। मान लो ये एंगल थीटा 1 है, ये थीटा 2, यहाँ पर थीटा 3, यहाँ पर थीटा 4, ऐसे अलग अलग एंगल इंसिडेंस हो रहे हैं बाउंड्री पर। तो क्या होगा, n1 sine theta 1, n2 sine theta 2, n3 sine theta 3 equal to n4 sine theta 4। ये सब जितने भी आएगा सब क्या होगा, कांस्टेंट होगा। तो इसका मतलब है प्रोडक्ट एक बार लाइट इंटर करा तो इसका एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और साइन एंगल ऑफ इंसिडेंट का प्रोडक्ट हमेशा क्या रहेगा, कांस्टेंट। तो इससे आप ये भी कह सकते हो कि यदि हम साइन थीटा और एन का ग्राफ बनाएं तो ये फिर एक रेक्टेंगुलर हाइपरबोला होगा। क्या होगा, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, ठीक है ना। तो ये हम लोग इस तरह से फाइंड आउट करेंगे। अब एक अदर फॉर्म देखते हैं हम लोग, other form of Snell's law. तो जो दूसरा फॉर्म है वो क्या है, मान लीजिए ये डिफरेंट मीडियम है, ये मीडियम 1 है, और यहाँ पर मीडियम 2 है, यहाँ कुछ होगा पता नहीं क्या है। तो यहां से देखो जैसे लाइट एरिया, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस मान लो आई हो गया, अब ऐसे कुछ हुआ तो ये एंगल are हो गया। अब जरा समझो कि ये आर हुआ तो ये भी तो आर हुआ, ये वाला एंगल। तो लाइट 1 से यहां जा रहा है, या 1 नहीं कहते, चलो मैं कहता ये एयर ही है, है ना, ये कोई और मीडियम, जैसे अभी 1 से 2 जा रहा है, तो इसको आप ये कह सकते हो यहाँ थीटा 1, इस वाले refraction से नहीं होता है। स्नेल्स लॉ में जो म्यू इंटू साइन थीटा बताया उसमें sine of angle of incidence है, तो यहाँ एंगल ऑफ refraction है, लेकिन इस बाउंड्री पे तो एंगल ऑफ इंसिडेंस का काम करेगा, तो इसलिए हम थीटा 2 को क्या बोल रहे हैं यहाँ पे आर। तो क्या हो जाएगा n1 sine theta 1 equal to n2 sine theta 2। तो यहाँ देखो n1 theta 1 का मतलब क्या हुआ आई, और इसका मतलब हुआ आर, तो sine I upon sine R equal to n2 by n1। तो जो भी एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है हम आई और आर बदलेंगे, ये तो प्रॉपर्टी ऑफ मैटर है, तो ये सब आएगा अल्टीमेटली क्या कांस्टेंट, ये सब क्या आएगा कांस्टेंट आएगा। तो ये से दूसरा फॉर्म है इसका स्नेल्स लॉ का। अब ये बात अलग है कि जो हमने n2 by n1 लिखा है इसको बोला जाता है 1 n2, इसको हम क्या कह सकते हैं 1 n2। तो जैसे n2 है ये absolute refractive index of medium 2, absolute refractive index of medium 1, और जो 1 n2 है वो है एब्सोल्यूट, इसका है refractive index of medium 2 with respect to 1, है ना। 2 का किसके रिस्पेक्ट में है, 1 के रिस्पेक्ट में। तो हम इसको अब क्या लिख सकते हैं, देखो 1 n2 जैसे लिखा है तो 1 n2 एक तो हम ये लिख सकते हैं n2 by n1। अब ये एब्सोल्यूट को याद करो, इसको हम c by v2, इसको c by v1 लिख सकते हैं। तो ये क्या हो जाएगा v1 by v2, और frequency into wavelength, frequency into wavelength से फ्रीक्वेंसी कैंसिल होकर कितना हो जाएगा लैम्डा 1 बाई लैम्डा 2। तो यानी 1 n2 n2 by n1 v1 by v2, और क्या बनेगा Lambda 1 by lambda 2, है ना। अब कुछ डायरेक्ट पॉइंट आपको याद रखना है। इंटरेस्टिंग बात ये होता है कि लाइट रे हमेशा रिवर्सिबिलिटी को फॉलो करता है। तो पहला पॉइंट ये है, जैसे ये मीडियम 1 है, यहाँ 2 है और फिर वापस मीडियम क्या है, 1 है। तो लाइट रे जैसे कोई ऐसे इंसिडेंट हुआ तो प्रैक्टिकली ये देखा गया है, ये जैसे हम लोगों को एक्सपेरिमेंट करने होते थे तो उसमें हमने किया, अब आप लोगों को कराएगा नहीं पता। तो इसमें लाइट रे हमेशा कैसे निकलता था, पैरेलल निकलता था। इसके हमेशा कैसे होगा, पैरेलल। तो यदि देखो जब लाइट ऐसे जा रहा है तो इस बात को फॉलो करते निकलेगा, जब उल्टा देखो आपकी लाइट इधर जाओगे तो फिर वो ऐसे आ जाएगा। कहने का मतलब ये एंगल आई है तो ये आर है, तो जब ये आर हो जाएगा तो ये भी कितना हो जाएगा, आई, तभी पैरेलल निकल सकता है। तो लाइट रे हमेशा क्या होता है, पैरेलल शिफ्ट होता है, जिस मीडियम से चला उसी में वापस आ जाए तो पैरेलल। तो इसका मतलब है कि जो जैसे यहां से यहां गया तो आप लिखोगे 1 and 2, फिर 2 से 1 जा रहा है तो आप लिखोगे 2 and 1। Snell's law में जो हम अब sine I upon sine R लेते हैं तो उसमें आई आप देखो कि लाइट कहाँ से कहाँ जा रहा है, तो जिस सरफेस से चलेगा वहां पे आई, जहां पे पहुंचा उस पे आर, और जिस मीडियम से जिस मीडियम में जाएगा तो 1 से 2 लिखोगे आप। तो यहाँ पे लाइट देखो 1 से 2 गया तो 1 and 2, यहाँ 2 से 1 जा रहा है तो 2 and 1। अब ये हो जाएगा sine I upon sine R, और इसमें देखो आई का वैल्यू are के बराबर और आर का वैल्यू आई के बराबर, तो ये क्या होगा, sine R upon sine I, तो ये कैंसिल होके 1 आ जाएगा। तो अब हमें 2 and 1 लिखना हो तो ये क्या हो जाएगा, 1 अपॉन 1 and 2। 2 and 1 को क्या लिख सकते हैं, 1 अपॉन 1 and 2। तो ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो भी होगा उसका क्या कर देना है आपको, यानी इनको आपस में चेंज करना है तो बदल सकते हैं। इसका मतलब refractive index 1 with respect to 2, इसका मतलब 2 विद रिस्पेक्ट टू 1, बदलना पड़ेगा। तो हम लोग इसको क्या करेंगे, उल्टा करेंगे। अब सेकेंड केस देखें जरा। तो सेकेंड केस में देखो जैसे बहुत सारे मीडियम हो, बहुत सारे हो, 1 2 3, या ऐसे अभी दो ही ले रहे हैं। मान लीजिए ये 1 है, फिर 2 है, फिर 3 है और फिर 1 आ गया। तो लाइट कैसे भी पास होते हुए चले, यदि ये ऐसे है तो अंदर इधर कुछ भी होता रहे, ऐसे ऐसे कुछ भी चले, लेकिन जब इधर निकलेगा तो हमेशा पैरेलल निकलेगा। इसके कैसे होगा, पैरेलल। तो अब आप स्टडी करोगे तो यहाँ 1 and 2, 2 and 3, 3 and 1, चलते चलते वापस आ गया तो प्रोडक्ट कितना होगा, 1। लेकिन यदि पैरेलल मीडियम्स है और जिस मीडियम से चला लाइट उसी मीडियम में आएगा तो हमेशा पैरेलल निकलेगा, बीच में कुछ भी एंगल होते रहे लेकिन ये हमेशा पैरेलल निकलेगा। मतलब इंसिडेंट लाइट रे ये था और जो बाद में निकला वो हमेशा क्या रहेगा, पैरेलल रहेगा। जैसे आप इसको कहते हो कि ये PQ है और जो निकला है वो RS है, तो ऑलवेज PQ क्या होगा, पैरेलल टू RS, है ना। ये तीन है। ऐसे बहुत सारे मीडियम होते जाए, 1 2 3, बहुत सारे, दसों मीडियम हो, हजारों मीडियम हो, तब भी इनका प्रोडक्ट सीक्वेंस में चलोगे ना, 1 से 2, 2 से 3, 3 से 4, 4 से 5, 5 से 1, प्रोडक्ट हमेशा बनाएगा। अब इसी को हम जो 2 μ3 लिखा हुआ है या 2n3 लिखा हुआ है, है ना, तो 2n3 इसको लिख सकते हैं 1 upon 1n2 into 3 mu1, इसको डिवाइड या 3n1 divide कर दिया, ये ऊपर चला जाएगा तो ये हो जाएगा 1n3 और ये हो गया 1n2। तो इससे हम जनरलाइज कह सकते हैं। देखो ये जैसे 2 μ3 लिखा था ना या 2n3 लिखा था रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, तो पहले अभी देखो दोनों का 1 के रिस्पेक्ट में है, कुछ और होता तो आप ये जैसे अभी हमने लिखा 1n3, ये तो हमने अभी फाइंड आउट किया ना 1n2, चाहो तो an3 by an2, चाहो तो ln3 by ln2, same के रिस्पेक्ट में, या सिंपल n3 by n2, ऐसे हम लोग फाइंड आउट कर सकते हैं। ठीक है, ये lateral shift by slab find out करना है। तो जैसे कोई स्लैब है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स n है, मान लीजिए n या म्यू, कुछ कभी n लिख देते हैं कभी म्यू लिखते हैं, एक ही बात है। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू है और इसका थिकनेस t है। अब हमें लेटरल शिफ्ट चाहिए। मान लो लाइट रे ऐसे इंसिडेंट हुआ, जैसे ये स्लैब नहीं होता तो ये लाइट रे ऐसे जाता ना, लेकिन एक्चुअल में क्या होगा, जैसे मान लीजिए एंगल ऑफ इंसिडेंस आई था तो ये टुवर्ड्स the normal shift होगा यदि डेंसर मीडियम हुआ तो। और इसके बाद अब इतना तो आप जानते हो कि रेयरर से डेंसर में जाता है तो टुवर्ड the normal shift होता है, और डेंसर से रेयर में जाएगा तो अवे, है ना। तो इसलिए अब लाइट रे जब ऐसे आएगा, अब ये पैरेलल निकलना है, तो लेटरल शिफ्ट का मतलब है सेम पाथ को फॉलो ना करके उसके पैरेलल तो जा रहा पर शिफ्ट हो गया। तो ये जो इनके बीच का सेपरेशन आ गया, इसी को हम लोग क्या कह रहे हैं, लेटरल शिफ्ट डी। मतलब ये जो सेपरेशन आया, जितना पैरेलल निकला उसको हम लेटरल शिफ्ट बोलेंगे। तो लेटरल शिफ्ट जो होगा वो कितना होगा, lateral shift by slab ये d equal to ये होता है T sine I minus R upon cos R। ये आपको फॉर्मूला याद रखना है। तो लेटरल शिफ्ट का formula T sine I minus R upon cos R। हमने आपको बताया क्रैश कोर्स का ये लेक्चर है या रिवीजन के लिए लेक्चर है, तो अब इसमें हम डेरिवेशन तो नहीं कराएंगे। आप पुराने आर्टिकल से, अपने पुराने थ्योरी नोट से देखो, आपको डायरेक्ट क्या करना है, फॉर्मूला याद रखना है T sine I minus R upon cos R। क्योंकि डेरिवेशन कराएंगे तो फिर उतने कम टाइम में हम कैसे टॉपिक कवर करेंगे। ठीक है, तो अब यहाँ देखें एग्जाम्पल लेटरल शिफ्ट से related. Light incident at an angle of 60 degree on slab of refractive index √3 and thickness 10 cm, calculate lateral shift। सीधा फॉर्मूला क्या है, d बराबर T sin I minus R upon cos R। ये फॉर्मूला होता है जो हमें अप्लाई करना है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि I तो गिवन है पर R नहीं गिवन है। तो हमको पता है ना म्यू इक्वल टू क्या होता है, sine I upon sine R इस मीडियम का। तो म्यू है √3 sine 60 by sine R, √3 by 2 cancel होके साइन are का वैल्यू कितना हुआ हाफ, हाफ मीन्स कितना हुआ 30 डिग्री। तो जब आपने आर कैलकुलेट कर लिया तो अब इसमें आप फॉर्मूले में वैल्यू रखो, इसलिए so now d equal to T 10 हो गया, sine I minus R 60 minus 30 हो गया अपॉन कॉस 30 हो गया, तो 10 हाफ है ना, कॉस 30 √3 बाई 2 होता है, तो ये बस कैंसिल हो जाएगा, तो कितना आ जाएगा 10 बाई √3 सेंटीमीटर। ये लेटरल शिफ्ट होगा। लेटरल शिफ्ट कैसे, जैसे स्लैब नहीं होता तो ये लाइट ऐसे निकल जाता है। अभी क्या होगा, टुवर्ड the normal shift हुआ, फिर ऐसे गया, तो ये जो सेपरेशन होगा इसी को हम लोग क्या कह रहे हैं, लेटरल शिफ्ट। तो ये हो जाएगा, ठीक है ना। अब आते हैं हम लोग shift by slab for paraxial rays. तो फॉर पैराक्सियल रेज यदि हमें देखना है, पैराक्सियल रेज का मतलब बहुत क्लोज होना चाहिए एंगल। जैसे अभी हमने लेटरल शिफ्ट में बताया तो एंगल 60 डिग्री कर दिया, आर 30 डिग्री हो गया। पर जब हम पैराक्सियल रेज की बात करें तो लाइट तो इंसिडेंट होगा, पर जो आई और आर है वो छोटे आने वाले, क्योंकि I small होगा तो आर भी स्मॉल होगा। म्यू इक्वल टू लिखते हैं हम लोग refractive index sine I upon sine R, और जब आई और आर स्मॉल होंगे तो उसी को लिखेंगे आई अपॉन are, ठीक है। तो उसको हम लोग पैराक्सियल रेज बोले। तो दो केस हो सकते हैं, एक तो हो सकता है कन्वर्जेंट बीम के लिए, एक डाइवर्जेंट के लिए। जैसे आप ऐसे सोचो कि एक तो ये डाइवर्जेंट है, मतलब डाइवर्जेंट का मतलब है कि एक लाइट रे ऐसे ऐसे निकल गया तो ये तो सीधा निकलेगा। अच्छा, एक लाइट रे ऐसे गया तो ये देखो डाइवर्जेंट हुआ, ये कोई ऑब्जेक्ट मान लिया हमने। अब ये क्या होगा, टुवर्ड the normal shift होगा और फिर नॉर्मल से दूर जाएगा, तो पता है पैरेलल जाता है तो ऐसे निकलेगा। अब ये डाइवर्जेंट रे है, निकलने के बाद तो इमेज तो बनाएंगे नहीं, इमेज बनाना है तो जो निकला उसको आप पीछे बढ़ाइए तो इसी के ऊपर ओवरलैप करेगा, इसको पीछे बढ़ाइए तो ये इसको ओवरलैप करेगा, तो कहाँ बना आई, तो ये इमेज शिफ्ट हो गया। और इस शिफ्ट का वैल्यू होता है टी, यदि इसका थिकनेस टी है, और 1 माइनस 1 अपॉन म्यू, और म्यू क्या है, refractive index of slab With respect to surrounding. अब सराउंडिंग क्या है, एयर है, तो एयर वाटर में फिल कर दोगे तो फिर वाटर के रिस्पेक्ट में निकालना पड़ेगा, तो विद रिस्पेक्ट टू सराउंडिंग, या अभी कुछ नहीं होता है तो हम एब्सोल्यूट मान के चलते हैं। इसी तरह यहाँ देखो, लाइट रे यदि स्लैब नहीं होता तो लाइट रे कुछ ऐसे जाके यहाँ पे फोकस होता इस तरह से ये, लेकिन पता चला कि अब तो स्लैब आ गया तो इसको तो यहाँ जाने नहीं देगा ना, ये भी ऐसे अभी मान लो नहीं जाने देगा, तो ये ऑब्जेक्ट है, लेकिन ये तो नॉर्मल गिर रहा है तो ये सीधा चला गया। अब रही बात इसकी, तो ये क्या करेगा, नॉर्मल की तरफ झुकेगा तो ये ऐसे गया, और फिर नॉर्मल से दूर जाएगा तो फिर ऐसे जाएगा। तो अल्टीमेटली जो ऑब्जेक्ट ओ था उसका इमेज यहाँ बना, और ये दूरी कितनी हुई एस, तो इसमें भी इसका थिकनेस वही टी है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू है, तो इसके लिए भी टी कितना होगा, 1 माइनस 1 अपॉन म्यू। देखो दोनों में शिफ्ट आना वही, ये सब हम थ्योरी क्लास आपका प्रॉपर लेते रेगुलर लेक्चर में, तो उसमें हम आपको डेरिवेशन कराते हैं, अभी आपको फॉर्मूले याद रखना है। तो दोनों का शिफ्ट कितना है, T into 1 minus 1 upon mu, और दोनों में कॉमन चीज क्या है, देखिए एक में तो हो रहा है कि इमेज पास बन रहा है, एक में इमेज कहाँ जा रहा है दूर, देखो ये टुवर्ड्स हो रहा है शिफ्ट, ये दूर जा रहा है। लेकिन एक कॉमन चीज देखो आप दोनों में क्या है, शिफ्टिंग उस तरफ हो रहा है, इमेज का शिफ्ट उस तरफ हो रहा है जिस तरफ लाइट प्रोपेगेट कर रहा है। देखो लाइट कहाँ गया, लेफ्ट टू राइट, लाइट कहाँ गया, लेफ्ट टू राइट, तो इमेज भी कहाँ शिफ्ट हो रहा है, राइट साइड शिफ्ट हो रहा है। देखो इमेज कहाँ शिफ्ट हुआ, राइट साइड, इमेज कहाँ शिफ्ट हुआ, राइट साइड। तो दोनों केस के लिए फॉर्मूला सेम है, मतलब लाइट चाहे कन्वर्जेंट बीम हो चाहे डाइवर्जेंट, जैसे ये किसके लिए है डाइवर्जेंट बीम, और ये किसके लिए कन्वर्जेंट बीम। दोनों केस के लिए डाइवर्जेंट हो चाहे कन्वर्जेंट हो, शिफ्ट होगा T into 1 minus 1 upon mu, और शिफ्ट उस तरफ होगा जिस तरफ लाइट प्रोपेगेट कर रहा था, है ना। और वैल्यू कितना है, T into 1 minus 1 upon mu, same, ठीक है। अब एग्जाम्पल देखें, suppose this is a plane mirror and slab and object, separation between this slab from left face to object is 10 cm, thickness of slab is 6 cm, refractive index 1.5 and right surface of slab and mirror separation is 8 cm. Calculate final position of image from mirror. तो पहले तो आप ये देखो कि जो लाइट रे पहले स्लैब से पास होगा, तो जब ये लाइट रे स्लैब से पास होगा तो लाइट रे जैसे मान लीजिए इसको ऐसे जाना चाहिए था, तो अभी इधर तो नहीं जाएगा, ये डेविएट होके फाइनली क्या होगा, इधर होगा। तो पहला इमेज स्लैब से कहाँ बनेगा, देखो लाइट भले ही ऐसे गया लेकिन ये कुछ भी होगा कुछ ऐसे होगा इस तरह से, और फिर ये लाइट ऐसे गिरेगा। इसकी कोई लिमिट नहीं होती है, मतलब स्लैब दिखाने का मतलब ऐसा नहीं कि यहीं खत्म हो गया, कितना भी मीडियम में हम लोग मानेंगे। तो आप पहले स्लैब के लिए देखो, तो फाइंड पोजीशन ऑफ इमेज के लिए तो फोर स्लैब देखो, पहले पहली बार refraction हो रहा है तो फोर स्लैब वो तो ऑब्जेक्ट हुआ, लेकिन जब लाइट इससे निकल गया तो जहां से निकला ये निकला, तो इसके लिए निकलने के बाद तो I1 क्या होगा, इमेज, और तो जहां शिफ्ट होता है उसको क्या बोलते हैं, S। तो शिफ्ट कितना होता है, T into 1 minus 1 upon mu, value रखो, T का वैल्यू कितना है, T is 6 cm, 1 minus 1 upon 1.5। तो इससे जो आपने कैलकुलेट किया तो उस शिफ्ट का जो वैल्यू आ गया वो आ गया 2 सेंटीमीटर, ये हो गया। अब जरा यहां देखो, अब मिरर के ऊपर ये लाइट इंसिडेंट नहीं है, मिरर के ऊपर ये वाला है, और ये कहां से आता हुआ फील होगा, I1। तो अब हम लोग लिखेंगे फॉर मिरर। अब I1 object का काम करेगा, इंसिडेंट रे के करस्पॉन्डिंग ऑब्जेक्ट होता है ना, तो इंसिडेंट रे थोड़ा होगा, ये इंसिडेंट रे तो इस स्लैब के लिए, मिरर के लिए तो ये इंसिडेंट रे जो कहां से आता हुआ फील हो रहा है, I1, तो I1 object का काम करेगा। तो इसलिए मिरर के लिए I1 object, तो I2 क्या बनेगा, इमेज। अब I2 image कहां बन रहा है ये देखो, जितना दूरी पर ऑब्जेक्ट उतना दूरी पर इमेज, इसलिए distance of I2 from mirror देखो कितना होगा, distance of I2 from mirror जो वैल्यू होगी वो कितनी होगी, 10 6 8, कितना हुआ 24, और ये S, तो फ्रॉम मिरर कितना होगा 24 माइनस S। तो जितना डिस्टेंस पर होगा उतना दूरी पर, यानी जितना डिस्टेंस ये है उतना दूरी पर ये इमेज होगा। तो ये बना I2, और ये डिस्टेंस 24 माइनस S हुआ। S हम कैलकुलेट कर चुके हैं, चाहे पहले रख दो वैल्यू चाहे बाद में रख दो। इसका मतलब है अब लाइट जब रिफ्लेक्ट करेगा तो वो रिफ्लेक्ट कुछ इस तरह से होगा कि वो फील होगा जैसे ऐसे जा रहा है, जितने एंगल पर इंसिडेंट और उतने पर रिफ्लेक्शन। अब देखो जब रिफ्लेक्ट होके आ रहा तो मामला अभी खत्म नहीं हुआ कि इसको इमेज बोल रहे हैं। अब जब रिफ्लेक्ट होके आ रहा लाइट तो फिर से स्लैब से पास होगा ना, और स्लैब से कैसे पास होगा, देखिए यहाँ पे जिस तरफ लाइट जाता है, हमने क्या बताया था अभी इमेज किस तरफ जाता है, देखो जब लाइट इधर जा रहा था तो इमेज इधर शिफ्ट हुआ था, अब लाइट इधर आने लगा तो इमेज इधर शिफ्ट होगा। कहने का मतलब ये कुछ इस तरह का सिचुएशन बनेगा कि ऐसे होगा refraction, फिर पैरेलल निकलेगा। इसको तुम वर्चुअली एक्सटेंड करोगे तो ये बिल्कुल इसी के पैरेलल है ना, इसके पैरेलल इमेज कहां बनाएगा I3, और ये शिफ्ट फिर से कितना होगा, S होगा। क्यों होगा, तो इसलिए अगेन refraction बाय स्लैब कितना होगा? अब I2 तो इसके लिए काम करेगा ऑब्जेक्ट का, और I3 किसका काम करेगा, इमेज का। और शिफ्ट फिर से वही t into 1 minus 1 upon mu से कितना आया, 2 cm, same ही रहेगा। तो अब बताइए S और शिफ्ट हो गया तो फाइनल इमेज तो I3 बना ना, तो ये डिस्टेंस कितनी होगी, 24 माइनस 2s, इसलिए distance of final image I3 from mirror कितना हो गया, 24 minus 2s, that is 20 cm। तो फाइनल इमेज का जो पोजीशन है वो कैसा बनेगा, 20 cm। और कैसा होगा इमेज, वर्चुअल होगा। वर्चुअल होगा तो हम लोग देख भी पाएंगे, वर्चुअल का मतलब हम लोग जिसको देख सकें। ध्यान ये देना कि लाइट जब इधर जा रहा था तो पहले शिफ्ट हुआ, रिफ्लेक्शन के बाद खत्म नहीं करना, क्योंकि रिफ्लेक्ट करेगा तो लाइट आएगा, आएगा तो फिर से स्लैब से पास होगा, स्लैब से पास होगा तो फिर से क्या होगा, फिर से तो शिफ्ट हुआ ना, तो फाइनल इमेज क्या बन गया, I3 बन गया। अब इसी में मान लीजिए हम लोग सेपरेशन बिटवीन, तो दो बार शिफ्ट हो रहा था इसमें, तो एक बार एस हुआ और दोबारा एस हुआ तब इमेज आया। मान लीजिए हम नेक्स्ट एग्जाम्पल में यही करें कि एक थिक आपने स्लैब ले लिया और इसका ये वाला फेस सिल्वर्ड कर दिया, ऑब्जेक्ट यहाँ कहीं रखा है, ये कुछ भी ले लिया, मान लो 6 सेंटीमीटर ही ले लिया, म्यू 1.5 है और ये डिस्टेंस सपोज 10 है। अब मैं फिर से पूछूं आपसे, find position of final image from silvered face. देखो जो हमने थिन मिरर पढ़ा था उसमें था कि रिफ्लेक्शन डायरेक्ट होता था, ये थिक मिरर हो गया, जैसे कोई पेपर वेट होता है, रेक्टेंगुलर स्लैब ले लिया, ट्रांसपेरेंट कलर का थिक है, एक फेस आपने सिल्वर्ड कर दिया, लेकिन लाइट पहले इंटर करेगा, तो इंटर करने का मतलब क्या हुआ, इंटर करने का मतलब यहाँ, और उसके बाद फिर रिफ्लेक्ट होगा। तो इसका मीनिंग है कि ये 10 है, ये 6 है, तो जब इसमें इंटर करेगा तो पहले एक बार स्लैब से, मतलब इस कॉम्बिनेशन को आप चाहो तो इस कॉम्बिनेशन को क्या कर सकते हो, देखो लाइट क्या होगा, पहले टकराएगा, इससे इंटर करेगा, फिर मिरर से रिफ्लेक्ट करेगा, फिर वापस आएगा। तो ये क्वेश्चन यदि हम प्रीवियस क्वेश्चन से समझें तो प्रीवियस क्वेश्चन में जो स्लैब और मिरर के बीच का सेपरेशन कुछ था, जो भी दे रखा था, मैंने मान लो 8 cm दे रखा था, अब वो सेपरेशन कितना हो गया, जीरो। सिल्वर्ड मतलब जो मिरर था और स्लैब के बीच का सेपरेशन था, यदि उसको हम डिक्रीज करा के जीरो कर दें तो यही सिचुएशन तो होगा। लेकिन हमें पता है कि लाइट पहले इधर जाएगा तो एक बार शिफ्ट हुआ, फिर वापस आएगा तो दोबारा शिफ्ट होगा। तो अल्टीमेटली जब दो बार शिफ्ट होता ही है, दो बार शिफ्ट होता है तो हम सीधा क्यों ना करें, ये 16 है तो फाइनल इमेज जो पता क्या होगा, जितना ये दूरी होता है इससे दो बार इमेज को शिफ्ट करो तो ये 16 है तो आपको क्या करना, इधर बनेगा, यानी पहले इमेज I1 बना, फिर इधर I2 बना और ये क्या बनेगा, I3 बना। तो ये जो डिस्टेंस आएगी सिंपल, एक बार इधर S shift होता है, एक बार इधर शिफ्ट होता है, तो कुल मिला के ये कितना रहेगा, ये जो सेपरेशन है 10 + 6 कितना, 16 - 2s। करना आपको पुराने प्रॉब्लम की तरह, हम तो सीधा रिलेट कर रहे हैं आपको कि एक बार जाते टाइम शिफ्ट हुआ, फिर एक आते टाइम, तो नेट शिफ्ट जो होता है वो नेट शिफ्ट कितना बन जाता है इसका, 2s बन जाता है। इसलिए डिस्टेंस क्या हो जाएगी फाइनल इमेज की, पोजीशन क्या हो जाएगा, तो d बराबर 16 - 2s, और s वही पुराना वाला क्वेश्चन है तो आप s calculate करोगे t into 1 - 1 upon mu से, वही पुराना डाटा दे रखा है 2 cm आएगा, तो आप इसको कैलकुलेट करो तो ये कितना आएगा, 12 cm। तो डिस्टेंस ऑफ इमेज जो आएगा यहां से कितना दूरी पर आएगा, 12 cm from the silvered face. तो इस तरह से हम इसको फाइंड आउट कर सकते हैं। अब हम लोग refraction at plane surface study करें। तो refraction एट plain surface में पहला केस हम लोग लेते हैं, कोई भी केस हो, है ना, चाहे लाइट 1 से 2 में जाए और 2 से 1 में जाए, ठीक है ना। जैसे पहला केस हम लोग लें, light goes rarer to denser, ठीक है, मतलब ऑब्जेक्ट कहाँ रखा है, रेयरर मीडियम में, और सी कहाँ से कर रहे हैं, आई कहाँ पर होगा, डेंसर में, तभी तो होगा ऐसा। तो मान लीजिए ये डेंसर मीडियम है और ऑब्जेक्ट यहाँ रखा हुआ है, तो ये जब डेंसर मीडियम है तो लाइट रे देखो ऐसे गया और ये toward the normal incident light है, यदि ये ऑब्जेक्ट है तो टुवर्ड the normal shift हुआ, ऐसे जाएगा। तो अब इधर तो एक ऐसे जाएगा तो मिलेगा नहीं, तो इसको वर्चुअली एक्सटेंड करो आप पीछे तो कहीं तो मिलेगा, ये मिला, तो ये कहाँ चला गया पीछे। तो इंटरफेस से दूरी XO और ये डिस्टेंस कितना है XI। तो देखो ये रेयरर है और ये क्या हुआ, डेंसर हुआ। तो लाइट रे कहाँ जा रहा है, रेयरर टू डेंसर। तो आप इसको ऐसे ही लिखोगे ना, R mu D. Snell's law में यही देखते हैं कि लाइट किस मीडियम से किस मीडियम में जा रहा है। तो यहाँ जब 1 से 2 गया, जैसे रेयरर से डेंसर किया, तो आप लिखोगे आर म्यू डी और क्या हो जाएगा, जैसे यहाँ आ गया तो ये नॉर्मल था तो ये पूरा एंगल होगा आई, तो ये भी आई होगा, और ये आर हो गया तो ये वाला एंगल भी कितना होगा आर। इसको हम पी मान लें, इसको एम मान लें, तो क्या हो जाएगा sine i upon sine r, और स्मॉल एंगल के लिए क्या लिखते हैं I upon r। Sine i upon sine r होता है, पर पैराक्सियल रेस के लिए आई अपॉन are. अब एंगल आप लिखो जरा, जैसे स्मॉल एंगल I लिखना चाहोगे तो परपेंडिकुलर बाई बेस ऐसे लिखोगे ना, आई मीन्स tan आई और साइन आई, तो आर्क बाई रेडियस से भी कह सकते हो आप PM by PO, और आर क्या लिखेंगे इसी तरह से PM by PI। ये कैंसिल होके आर म्यू डी क्या होगा PI upon PO, यानी हम लोग ये कह सकते हैं XI upon XO। तो इसको क्या कहोगे, इसको हम लोग ऐसे कहेंगे R mu D XI upon XO लिखा, इसका मीनिंग हो गया, इसका मीनिंग हो गया यहाँ पर कि लाइट रेयरर से डेंसर जा रहा था, तो XI upon XO equal to apparent depth by real depth, है ना, apparent depth by real depth, इस तरह से आ जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया दोनों। अब मान लीजिए केस सेकंड लेते हैं, ध्यान ये देना कि लाइट कहाँ जा रहा है, और हमको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स डेंसर्स का रेयरर के रिस्पेक्ट में पता रहता है, हम लोगों को रिफ्रैक्टिव इंडेक्स डेंसर का रेयरर के रिस्पेक्ट में, तो वो तो आप बाद में एडजस्ट करना है ना, पर ये ध्यान देना लाइट कहाँ से कहाँ जा रहा है। अब ये देख रहे हैं कि जब डेंसर में हो और रेयरर में ऑब्जेक्ट को देखते हैं तो वो क्या होता है, दूर बनता है, इमेज कहाँ बनता है, डिस्टेंस क्या होगा XI greater than XO। इस शिफ्ट निकालना है तो XI minus XO कह सकते हैं। केस सेकेंड है कि light ray goes denser to rarer, यानी ऑब्जेक्ट कहां पे रखेंगे, ऑब्जेक्ट इन डेंसर, और आई कहां पे रखें, इन रेयरर, ऐसा कंडीशन होगा, तो ये वाला यूज करना होगा। अब इसको थोड़ा सा ध्यान दें क्या कि ये सपोज डेंसर मीडियम है और हम लोग यहां देख रहे हैं, तो ये डेंसर हो गया, ये रेयरर हो गया, ये ऑब्जेक्ट था, लाइट ऐसे गया, ये एंगल आई है तो ये भी आई होगा। नॉर्मल से दूर हटता है तो ऐसे जाने के बजाय थोड़ा दूर हटेगा, तो ये आर हो गया। वर्चुअली खींचो तो पीछे हुआ, तो ये इमेज बना, तो ये एंगल आर, पी और एम। फिर वही लाइट गया डेंसर से रेयरर में, तो अब स्नेल्स लॉ में क्या लिखोगे, डी म्यू आर लिखोगे। पहले रेयर से डेंसर जा रहा था तो आर म्यू डी लिखा, अभी डी म्यू आर। तो क्या लिखेंगे, sine I upon sine R, और पैरा एक्सियल रेस के लिए क्या होता है, आई अपॉन are. तो फिर वो सब कुछ वही डाटा आ गया, बस यहाँ पे क्या रहेगा, आर म्यू डी की जगह डी म्यू आर। तो ये एक जनरल फॉर्मूला हमने बना लिया, क्या कि रे यदि 1 से 2 जाएगा तो 1 mu 2 equal to apparent depth by real depth. तो जैसे X I upon X O आ गया, तो फिर वही चीज आ गया, d mu r equal to X I upon X O, apparent depth by real depth. यदि हम ये याद रखें कि लाइट रे किस मीडियम से किस मीडियम में जा रहा है, तो इमेज पास में बन रहा है या दूर बन रहा है, जब आप कैलकुलेट करोगे तो वो डाटा आ जाएगा, है ना। उसके लिए अपने को हेडेक नहीं लेना है, वो डाटा कैलकुलेट होके आ जाएगा कि कम है या फिर ज्यादा है, है ना। तो जैसे हम इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू लेते हैं, देखो दोनों में सेम कॉमन फॉर्मूला हो गया, इसलिए हमने इसको इस तरह से लिखा हुआ है, इसलिए मैं शिफ्ट के फॉर्म में नहीं कह रहा हूँ। हाँ, बस इतना थोड़ा सा थोड़ा ध्यान रहेगा तो अच्छा रहेगा हम लोगों को, क्या कि जब ऑब्जेक्ट डेंसर में हो हम रेयरर में देखते हैं, तो आप डेली लाइफ में प्रैक्टिकल करके देख सकते हो। वाटर में कोई कॉइन डाल दो, तुम ऊपर एयर से देखते हो तो ऊपर लिफ्ट होता हुआ दिखाई देता है, बाउंड्री के पास दिखाई देता है। तो देखो ऑब्जेक्ट यहाँ था, ये डेंसर मतलब वाटर हम एयर से देख रहे हैं तो बाउंड्री के पास दिखाई दे रहा है। और इसका उल्टा हो कि हम वाटर में हैं और ऊपर बाहर यानी एयर में कोई चीज है उसको देखते हैं तो वो कहाँ होता है, दूर दिखाई देता है ना। तो अब इस पर बेस्ड हम कुछ एग्जाम्पल लेते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल, सपोज ये वाटर फील्ड है and fish is at a depth of 12 cm, 12 meter and bird is flying above 15 meter from the water surface. Refractive index of water is 4/3. Calculate apparent distance between fish and bird. Real distance तो कितना होगा, 15 plus 12 27. Apparent distance between fish and bird. A seen by bird, जब कौन देखेगा, बर्ड देखेगा। Second seen by the fish. तो ए पार्ट को हम जैसे देखें, सीन बाय बर्ड के लिए क्या होगा, तो सीन बाय बर्ड का मतलब बर्ड देख रहा है तो आई क्या होगा, बर्ड हो गया। तो फिर ऑब्जेक्ट कौन सा होगा, ऑब्जेक्ट जो हुआ वो फिश हुआ। लाइट रे कहाँ जाता है, ऑब्जेक्ट से आई के पास। इसका मतलब हम ये कहेंगे कि light ray goes देखो फिश वाटर में है ना, तो हम बोलेंगे वाटर टू एयर। तो वाटर टू एयर कह रहे हैं, तो अब देखें ये जो formula apparent depth by real depth था वो इंटरफेस से होता है, तो इंटरफेस तो ये हुआ, तो अभी ऑब्जेक्ट कौन सा हो गया, फिश हो गया, और रे कहाँ जा रहा है, वाटर से एयर। तो आप क्या लिखोगे, W mu A equal to apparent depth by real depth, ये फॉर्मूला था। तो W mu A पता नहीं रहता, पता रहता हम लोगों को ए म्यू डब्ल्यू, तो इसको हम उल्टा करके लिख सकते हैं ना, refractive index of water with respect to air. Apparent depth पता नहीं कितना है, पर रियल डेप्थ पता है हमें, इंटरफेस से कितना है इसका 12, ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस लेंगे तो ये xi कितना हुआ 12 upon A mu W, that is 4/3, तो 3 ऊपर चला गया, तो xi कितना आया 9 मीटर आया, यानी 12 की बजाय वो कितने पे दिखाई देगा इसको 9 पर। अब बताइए इंटरफेस से 9 पे दिखाई दे रहा और कितना ऊपर है 15, तो इसलिए अपरेंट डिस्टेंस क्या होगा, अपरेंट डिस्टेंस जो 12 पर था वो इसको इंटरफेस से 9 पे दिखाई दे रहा है, ये खुद 12 15 cm ऊपर है, 15 मीटर, तो 15 प्लस क्या लिखोगे 9, तो कितना हो गया 24 मीटर, ये आंसर हो गया। ठीक है, अब हम लोग केस सेकंड देखें तो बी पार्ट क्या है, सीन बाई फिश। तो फिश देखेगा तो किसको देखेगा, बर्ड को देखेगा, तो इसका मतलब जो आई है वो क्या बनेगा, फिश बनेगा। ऑब्जेक्ट क्या होगा, बर्ड होगा। तो लाइट रे तो ऑब्जेक्ट से निकलता है, तो हम क्या कहेंगे, light ray goes from air to water, air से कहां जाएगा, वाटर जाएगा। तो बिल्कुल सेम चीज लिखना है आपको, A mu W X I upon X O. तो ए म्यू डब्ल्यू तो हमको पता ही रहता है 4/3 होता है, तो हम डायरेक्ट लिखेंगे तो 4/3। अब अपरेंट डेप्थ देखो कितना है, अब देखिए आप इंटरफेस ये हो गया, ऑब्जेक्ट ये हो गया, तो डेप्थ ये माना जाएगा, तो डेप्थ कितना हुआ, अपरेंट तो नहीं पता, रियल 15 है, क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो ये xi जो आ गया वो आ गया 20 मीटर। xi 20 metre का मतलब क्या, देखो फिश जब वर्ड को देख रहा तो इंटरफेस से 15 की बजाय 20 पे दिखाई दे रहा है, तो ऊपर दिखाई देगा, और ये खुद कितना दूरी पर है, 12 पर, तो आप क्या लिखोगे, अपरेंट डिस्टेंस 12 प्लस 20, तो कितना डिस्टेंस हो जाएगा 32 मीटर। ये इस तरह से हम लोग फाइंड आउट करेंगे। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। सपोज एक ये स्लैब है और इसके अंदर कोई एक मार्क है, कोई पॉइंट P मान लिया है ना, और म्यू है 1.5। यदि हम इसको लेफ्ट साइड से देखते हैं और फिर राइट साइड से देखें, if apparent distance Of point P from left surface is 12 cm and from right surface 15 cm, then calculate thickness of slab। देखो ये पॉइंट P है, इसके अंदर लेफ्ट साइड से देखते हैं तो P का जो अपरेंट डिस्टेंस है वो 12 पे दिखता है यहाँ से, है ना, और राइट साइड से देखते हैं तो अपरेंट कितने पे दिखता है 15 पर। तो एक्चुअल चाहिए, तो हम ये मान लें कि ये एक्चुअल डिस्टेंस x है और यहाँ से एक्चुअल y है। तो पहले हम फ्रॉम लेफ्ट साइड देखें तो लेफ्ट साइड से क्या लिखोगे, ये तो पढ़ाया था, लाइट तो अल्टीमेटली ऐसे आएगा ग्लास से एयर, तो आप ये लिखोगे जी म्यू ए, याद करो apparent depth by real depth, ऐसे बताया था। तो वो कहां से लेना, इंटरफेस से। तो ये तो 1/1.5 बनेगा, क्यों बनेगा, देखो ग्लास से एयर आ रहा है और हमको क्या पता रहता है ये म्यू जी, तो बदलना पड़ेगा ना, तो 1/ए म्यू जी लिखोगे। अपरेंट डेप्थ जो गिवन, देखो ये जो डिस्टेंस दे रखा है ये अपरेंट डेप्थ ही तो है, तो अपरेंट जो दिख रहा है वो 12 पर, तो एक्स हो, तो रियल कितना हुआ 18 cm, है ना। मतलब ये जो XO है वो एक्चुअल कितना मान रहे हैं हम लोग x, तो ये x का वैल्यू हो गया 18। अब आते हैं फ्रॉम सिमिलरली राइट सरफेस, तो जब राइट सरफेस से आप स्टडी करो तो फिर रे कहाँ गया, ग्लास से एयर गया, अपरेंट डेप्थ बाई रियल, फिर से वही कहानी, तो ये 1/1.5, अपरेंट डेप्थ कह रहा है 15 है, देखो <clears throat> 15 cm, और रियल डेप्थ कितना है y है, तो ये मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा 22.5 cm। अब खुद दिख रहा है आपको रियल थिकनेस कितना होगा, तो इसलिए थिकनेस ऑफ स्लैब क्या होगा, thickness of slab equal to x plus y, दोनों को ऐड करो तो 40.5 cm, ठीक है ना। अब हम लोग देखें lateral magnification by plain surfaces. तो आप कोई भी मीडियम है, जैसे 1 मान लिया, कोई रेयरर होगा या डेंसर हो गया, ये क्या हो गया मीडियम 2 हो गया।
कोई रेयरर होगा कोई डेंसर, कुछ तो होगा। अभी मान लो हमने इसको रेयरर माना, इसको डेंसर, तो सपोज ये ऑब्जेक्ट है, तो ये ए बी ऑब्जेक्ट है, तो जो लाइट रे ऐसे जाएगा नॉर्मल, बी ए का इमेज इसी लाइन पे कहीं बनेगा तो वो तो सीधा निकल जाएगा ये वाला, और जो लाइट रे यहाँ गिरेगा तो टुवर्ड्स the normal shift होगा या अवे होगा, डिपेंड करेगा। जैसे अभी हमने डेंसर मान लिया तो ऐसे होगा। अब बताओ ये दोनों रे डाइवर्जिंग है तो ये कभी मिलेंगे नहीं यहाँ पर, तो इमेज रियल तो नहीं बन सकता। तो फिर वर्चुअल बनाने के लिए क्या करो, इसको पीछे एक्सटेंड करो। देखो रिफ्रैक्टेड रे ये दोनों है तो इसका इंटरसेक्शन देना है आपको, है ना। तो अब इसको आप बनाओगे तो इसके ऊपर ऐसे जाएगा, इसी तरह हम इसको बनाएंगे तो इसके देखो ऐसे जाएगा, ये हो गया, तो ये बी डैश हो गया और ये क्या हो गया, ए डैश हो गया। अब देखो सेम हाइट पर आया, तो मैग्निफिकेशन जो लेटरल मैग्निफिकेशन है उसका सीधा फॉर्मूला होता है, ये तो सब जगह अप्लाई करना है, height of image by height of object. अब जितना ऑब्जेक्ट का हाइट है उतना ही इमेज का है, तो इसलिए क्या होगा +1। तो इसका मतलब है plain surface से जो लेटरल मैग्निफिकेशन होगा वो ऑलवेज क्या होगा, +1 होगा, ठीक है ना। अब velocity of image if object is moving normal to the interface, जो बाउंड्री है ना दो मीडियम का, उसके नॉर्मल चले, कोई मीडियम रेयरर हो डेंसर कुछ तो होगा। तो ऐसे मैं ऐसे ही लिख रहा हूं सिंपली, मीडियम 1 और मीडियम 2, यहां से देख रहे हैं और ऑब्जेक्ट कोई इस तरह जा रहा है, मान लो वीओ से जा रहा है, तो कभी तो कुछ डिस्टेंस होगा एक्स हो तो डिस्टेंस ऑफ इमेज भी आएगा, तो लाइट जो भी होगा वो ऐसे ही ना कुछ पड़ रहा होगा आइज पर, दूर जाए पास जाए। तो इसके लिए हमने क्या पढ़ा था, हमने बताया था रे कहाँ से कहाँ जा रही है, देखो तो 1 से 2 किया तो 1 μ 2, क्या बताया था apparent depth by real depth, तो ये तो बदलता नहीं है, तो इससे क्या होगा x I equal to 1 mu 2 x हो, लाइट रे देखना है कहाँ से कहाँ। अब देखो डिफ्रेंशिएट करो टाइम के रिस्पेक्ट में, x I 1 mu 2 d by d t of x हो, तो एक्स आई का जो डेरिवेटिव हुआ वो क्या होगा, वेलोसिटी ऑफ इमेज, और ये 1 mu 2 velocity of object. तो फिर से देखो क्या बन रहा है, velocity of image by velocity of object. यानी देखो आप ध्यान से, तो पहले आया था x I upon x O, अब उसी तरह से यहाँ पे क्या आएगा, अब यहाँ पे आ गया BI upon BO। Meaning ये हो रहा है कि जैसे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हम लिख रहे थे ना plain surface के लिए, रे 1 से 2 जाए या 2 से 1 लिखो, और वो लिखा था apparent depth by real depth. इसी तरह से यहाँ पे क्या हो जाएगा, apparent velocity by real velocity, ठीक है, apparent velocity by real velocity. और जब परपेंडिकुलर मतलब सरफेस के पैरेलल चले, तो सरफेस के पैरेलल में हाइट का यूज करते हैं, जैसे हमने स्फेरिकल मिरर में बताया था। तो जब इसका मैग्निफिकेशन 1 आ रहा है तो सरफेस के परपेंडिकुलर जो ऑब्जेक्ट का वेलोसिटी होगा वही इमेज का वेलोसिटी होगा। किसी एंगल पर होगा तो हम तोड़ेंगे इसको, तोड़ के उसी तरह से सॉल्व करेंगे जैसे मैंने आपको स्फेरिकल मिरर में सॉल्व करके बताया था एग्जाम्पल, है ना। तो नेक्स्ट एग्जाम्पल देखें। सपोज ये वाटर है और in this water object is moving with 10 meter per second towards the interface and seen from air, ठीक है। Calculate apparent velocity while real velocity of object is 10 meter per second and it is at a distance of 100 cm। तो अब हम लोग क्या करें, यही ना देखेंगे कि रे कहाँ जाएगा, water to air. So W mu A, velocity of image by velocity of object, apparent velocity by real velocity. तो ये W mu A नहीं पता रहता, पता रहता इतना तो आप इसको चेंज करोगे। अपरेंट वेलोसिटी नहीं पता और रियल वेलोसिटी है 10, तो ये कितना हुआ 10 by A mu W, A mu W कितना 4/3, तो 30/4 हुआ, तो ये कितना हुआ 7.5 मीटर पर सेकेंड। इसका मतलब है कि जो एक्चुअल वेलोसिटी इसका 10 है वो कितने से फील होगा, उसका वेलोसिटी पता चलेगा हमको कितने से पता चल रहा है, 7.5 मीटर पर सेकेंड।